हिंडनबर्ग केस में सेबी का सुप्रीम कोर्ट में एक हलफनामा दायर किया गया है। 2016 से नहीं चल रही है अडानी समूह की जांच, ये सेबी ने सुप्रीम कोर्ट को एक हलफनामे में बताया है। 2016 से Adani Group की जांच के आरोप निराधार हैं, ऐसा आ, साफ हो गया है जो आ, सेबी का नया हलफनामा है उससे। SC में याचिकाकर्ता ने किया था ऐसा दावा। आपको याद होगा कि पिछली हियरिंग में प्रशांत भूषण ने यह बात कही थी कि 2016 से जांच है तो और समय क्यों चाहिए, तो उस पर यह हलफनामा दायर करके सेबी ने यह बात कही है। समय आ, मांगा है आगे की जांच के लिए, समय पूर्व और गलत निष्कर्ष ना निकले, ऐसा सेबी का कहना है। Ashish Bhargava हमारे साथ जुड़ गए हैं। आशीष, तो ये एक महत्वपूर्ण जानकारी अपने हलफनामे के द्वारा सेबी ने दी है सुप्रीम कोर्ट को, ये कह के कि जो जांच के बारे में कहा जा रहा था कि 2016 से जांच चल रही है, वो अडानी समूह के खिलाफ जांच नहीं थी।
जी बिल्कुल, देखिए इसलिए भी काफ़ी अहम है कि पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि छः महीने का वक्त वो सेबी को नहीं देगा, वो तीन महीने का वक्त देगा। तो यहाँ पर सेबी ने एक जवाबी हल्फनामा दाखिल किया है और ये बताया है सुप्रीम कोर्ट को कि जो याचिकाकर्ता कह रहे हैं वो तथ्यात्मक रूप से वो निराधार हैं वो सब बातें, क्योंकि 2016 से अडानी समूह की किसी भी कंपनी की जांच नहीं हुई है, वो जांच कोई और थी। और ये भी बताया है कि ये जो जांच है, ये जांच में बहुत चीज़ें की जानी है और इसलिए जो इन्वेस्टर है, निवेशक, उनके हितों की रक्षा के लिए, शेयर बाजार की संरक्षण के लिए और इसके साथ साथ जांच में निष्कर्ष सही निकले, जांच सही प्रकार प्रकार से पूरी हो, ये ज़रूरी है कि न्यायपूर्ण तरीके से मिले, इसलिए उसे समय चाहिए। और वो चाहता है कि क्योंकि अगर समय से पहले कोई निष्कर्ष वो देता है या गलत जांच होती है तो इसका सीधा सीधा असर पड़ेगा, इसलिए उन्होंने मांग की है कि उनकी जो छः महीने का वक्त जो दिया मांगा गया उन्होंने ये जांच पूरी करने के लिए, उसके लिए उसके वक्त दिया जाना चाहिए। अब से कुछ देर बाद सुप्रीम कोर्ट में एक अहम सुनवाई इस मुद्दे पर होनी है और कहीं ना कहीं से भी ये बताने और जताने की कोशिश कर रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को उन दावों पर नहीं जाना चाहिए जो तथ्यात्मक रूप से निराधार हैं। ऐसा नहीं समझना चाहिए कि सेबी पहले से कई सालों से इस मामले की जाँच करता आ रहा है, इसलिए उसे और जाँच के लिए वक्त देने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर काफ़ी अहम होगा जब इस जवाबी हलफनामे के बाद जो सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर सुनवाई करेगा और सुप्रीम कोर्ट ने कहा भी था जो एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट है वो पढ़ेंगे और इसके बाद आज वो फैसला करेंगे कि जांच के लिए कितना वक्त दिया जाए। तो काफ़ी अहम है ऐसे मोड़ पर जब सुप्रीम कोर्ट में तथ्यों को सामने रखा है हिंडनबर्ग रिपोर्ट को लेकर सेबी ने और बताया है कि जो आरोप लगाए जा रहे हैं, जिस तरह दावे किए जा रहे हैं, वो दावों में कोई दम नहीं है और अडानी कंपनी की कभी कोई जांच नहीं हुई उससे पहले। जी
जी आशीष, एक बार जरा आप ये विस्तार से समझा पाएं कि आ, सेबी ने जो हलफनामा दायर किया है उसमें उसने ये कहा है कि 2016 से जो जांच हो रही है वो इक्यावन कंपनियों की जीडीआर पर है और उस पर उन्होंने ये चीज स्पष्ट किया है कि इसमें अडानी समूह नहीं है। तो ये जो इक्यावन कंपनियों की जीडीआर पर जो बातचीत है ये क्या है?
जी देखिए, यहाँ पर याचिकाकर्ता ये कह रहे थे कि सेबी के पास पहले से शिकायतें थी और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट से पहले वो इन, इन मामलों की जांच कर रही थी, इसलिए उसको वक्त नहीं दिया जाना चाहिए। उस दिन सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने इसका विरोध भी किया था और बताया भी था कि ये भ्रम फैला रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ये मामला उस मामले से जुड़ा है। तो उन्होंने साफ किया है कि बहुत सारे देशों के बीच में जो टैक्स हेवन कंट्री उनके बीच में एक, एक समझौता हुआ है, एक ट्रीटी हुई है और उसके तहत वो एक दूसरे से बिना कानून का पालन किए हुए कोई भी इंफॉर्मेशन किसी कंपनी की ले सकते हैं। तो ऐसे में उन्होंने बताया कि इक्यावन कंपनियों की उन्होंने इंफॉर्मेशन ली थी, ग्यारह देश, देश जो इसमें शामिल थे उनसे ये इन्फॉर्मेशन ली थी, लेकिन उसमें अडानी की कंपनी शामिल नहीं थी। तो वो ये बता रहे हैं कि इस तरीके की बहुत सारी जांच सेबी करता रहा है, जहां मार्केट से जुड़ी चीज़ें हैं, शेयर बाजार से जुड़ी चीज़ें हैं, कंपनियों पर आरोप लगते हैं, लेकिन उन कंपनियों में कभी अडानी की कंपनी नहीं थी। इसलिए उस मामले को इस मामले से जोड़कर ना देखा जाए और सेबी को ये वक्त इसलिए भी दिया जाना चाहिए क्योंकि जब ये जो जांच है ये बड़ी कॉम्प्लेक्स है, कठिन जांच है और इस जांच में देश विदेश बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेनी है और ऐसे में अकाउंट्स भी देखने हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं और ऐसे में जांच गलत ना हो, निष्कर्ष गलत ना हो, समय से पहले कोई चीज़ ना हो, इसलिए उसे वक्त दिया जाना चाहिए। हमने देखा था कि हलफनामे में और उसके बाद सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने सुप्रीम कोर्ट को बताया था कि यूएस में भी ऐसे मामलों की जांच में कम से कम नौ महीने लगते हैं, इसलिए जो छः महीने हैं वो कम से कम छः महीने की मांग सेबी कर रही है, जो बिल्कुल सही है और उसे दिए जाने चाहिए। जी।
Ashish Bhargava, इस जानकारी के लिए आपका बहुत धन्यवाद।